इस नाम को तो सब जानते हैं, क्योंकि जब सीमा हैदर अवैध तरीके से बॉर्डर पार करके अपने चार बच्चों के साथ noida के रहने वाले सचिन मीना के लिए भारत आई थी, उस वक्त एक के बाद एक मानो सीमा प्यार वाले प्यार की झड़ियां लग गई थी। सीमा का ये कदम था तो गलत, क्योंकि वो अवैध तरीके से भारत आई थी, लेकिन सीमा के इस कदम ने कई लोगों की हिम्मत बढ़ा दी थी, जिसके बाद कई खबरें सामने आई थी कि लोग अपने प्यार से मिलने के लिए जा रहे थे। जहां एक तरफ पाकिस्तान से सीमा हैदर एक साधारण से लड़के सचिन मीना के लिए सात समंदर पार करके noida आई थी, तो वहीं दूसरी तरफ भारत की अंजू पाकिस्तान के नसरुल्लाह के प्यार के लिए पाकिस्तान पहुंच गई। हालांकि ये सिलसिला सिर्फ पाकिस्तान तक ही सीमित नहीं था, श्रीलंका, Bangladesh, कई जगहों से लोग अपने प्यार को साथ पाने के लिए आने लगे, जिसके बाद Bangladesh की सोनिया भी अपने प्यार के लिए noida आ गई। याद है आपको noida के Tiwari ji, जिनसे मिलने Bangladesh से एक महिला अपने बच्चे के साथ आई थी। Sonia Akhtar ने Saurabh tiwari पर उन्हें शादी कर धोखा देने का आरोप लगाया था, तो वहीं ये कहानी एक बार फिर से चर्चा में आ गई। एक बार फिर noida के Tiwari ji के लिए खड़ी हो गई है बड़ी मुसीबत। आखिर क्या है वो मुसीबत, इन्हीं सब बातों पर आज की स्पेशल स्टोरी में विस्तार से चर्चा करेंगे। नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख।
प्यार के लिए भारत आई है सोनिया, शादी, प्यार और धोखे का खेल। फिर फंस गए noida के Tiwari ji. सोसाइटी में सोनिया ने किया हंगामा।
सीमा हैदर और सचिन मीना की प्रेम कहानी लोगों के लिए प्यार की मिसाल तो बन गई, लेकिन ऐसे ही एक प्रेम कहानी नफरत के उस मुकाम तक पहुंच चुकी है जहां हर रोज कुछ ना कुछ हंगामा और बवाल होते रहता है। ये प्रेम कहानी है noida के Tiwari ji और Bangladesh की Sonia Akhtar की। Sonia Akhtar Bangladesh से अपने तीन साल के बच्चे के साथ भारत आई थी और Saurabh tiwari पर उसने धोखा देने का आरोप लगाया था। noida के Saurabh tiwari पर प्यार, शादी, बच्चा और फिर cheating की कहानी सामने आई थी।
फिर फंस गए हैं Saurabh tiwari.
सोनिया करीब तीन महीने पहले भारत आई थी और वो सीधा noida में Saurabh tiwari के घर पहुंच गई थी। दरअसल Saurabh tiwari पहले से ही शादीशुदा है और उनका बीस साल का एक बेटा भी है, लेकिन सोनिया का आरोप है कि उसकी गोद में जो तीन साल का बच्चा है वो बच्चा भी Saurabh tiwari का ही।
Saurabh Tiwari Bangladesh में जब पोस्टेड थे, वहीं उनकी मुलाकात Sonia Akhtar से हुई थी। लंबे समय तक दोनों साथ रहे। सोनिया के मुताबिक दोनों ने शादी भी की और बच्चा भी हुआ, लेकिन बच्चा होने के बाद सौरभ ने सोनिया से पीछा छुड़ा लिया और उसे छोड़कर वापस भारत आ गया।
Bangladesh की Sonia Akhtar से Saurabh Tiwari के प्यार की कहानी।
तो चलिए अब ये भी जान लीजिए कि आखिर क्या है Bangladesh की Sonia Akhtar से Saurabh Tiwari के प्यार की कहानी। दरअसल इसी साल अगस्त में सोनिया भी अपने तीन साल के मासूम बच्चे को लेकर भारत आ गई और Saurabh Tiwari पर उसे स्वीकार करने का दबाव बनाने लगी। सोनिया ने सौरभ के खिलाफ केस भी दर्ज कराया और कई दिनों तक दोनों के बीच ये ड्रामा चलता रहा। एक तरफ सोनिया का दावा है कि सौरभ ने उसके साथ धोखा किया है, तो वहीं Saurabh Tiwari की अपनी बातें हैं। Saurabh Tiwari का कहना है कि उन्हें Bangladesh में जानबूझकर फंसाया गया, जबरदस्ती धर्म परिवर्तन करवाकर उनकी शादी कराई गई और बड़ी मुश्किल से वो बचकर वापस आए।
noida के सोसाइटी में Sonia Akhtar ने किया हंगामा।
खैर, इस मामले में केस तो दर्ज हुआ, लेकिन जब अब Sonia Akhtar ने एक बार फिर से Saurabh Tiwari की सोसाइटी में जाकर जमकर हंगामा कर दिया, बवाल काट दिया। दरअसल खबरें सामने आई है कि Sonia Akhtar ने Saurabh Tiwari के लिए करवा चौथ का व्रत रखा और फिर रात को चांद देखने और तिवारी जी का दीदार करने पहुंच गए noida में उनकी शिवालिक सोसाइटी में। Saurabh Tiwari ने जब सोनिया के लिए दरवाजा नहीं खोला तो वो सोसाइटी में ही बवाल करने लगी और वहीं धरना दे दिया। सोनिया का कहना है कि जब तक वो उसे अपना नहीं लेते वो पीछे नहीं हटेगी। सोनिया के मुताबिक उनके बच्चे के पिता सौरभ ही और उन्हें इसे स्वीकार करना ही होगा। पिछले तीन महीने से सोनिया अपने बच्चे के साथ यहीं रह रही है, वो प्रॉपर वीजा पर भारत आई हुई है। वहीं आपको बता दें कि अपने पति की तलाश में noida पहुंची Bangladesh की Sonia Akhtar मामले में बीते दिनों एक नया ट्विस्ट भी सबके सामने आया था। सोनिया और सौरभ के तमाम फोटोज और वीडियोस सामने आए थे, जिसमें Sonia Akhtar और उनके कथित पति सौरभ कांत तिवारी पार्टी करते और नाचते गाते नजर आ रहे थे। हालांकि इस मामले में सौरभ कांत तिवारी ने Sonia Akhtar पर हनी ट्रैप कर जबरदस्ती शादी का आरोप लगाया था। वहीं इन फोटोज और वीडियोस में वो जमकर Sonia Akhtar और बच्चों के साथ खुशियां मनाते और मस्ती करते नजर आ रहे हैं। लेकिन तिवारी जी का तो कहना है कि सोनिया ने उन्हें फंसाया था। वहीं बीते दिनों सोनिया ने एक और बड़ा खुलासा किया था और कहा था कि सौरभ की पहली पत्नी को अच्छे से पता था कि सौरभ ने उससे शादी कर ली है।
इसके बावजूद उसने तब कोई परहेज नहीं किया, लेकिन अब वो ड्रामा दिखा रही है, जबकि वो उसके बच्चों से मिल चुकी है। रचना जब Bangladesh घूमने गई थी तो साथ ही रहती थी, उसके बेटे को शॉपिंग भी कराई थी। महिला ने आगे कहा था कि उसके दोनों बच्चे उससे अच्छी तरीके से घुल मिल गए थे। सोनिया ने ये आरोप भी लगाया था कि रचना बुलंदशहर के खुर्जा में सरकारी टीचर, उसको दो बार सस्पेंड भी कर दिया गया है, इसकी जानकारी किसी को नहीं। हालांकि Bangladesh से आई Sonia Akhtar की जिंदगी में तो कुछ ठीक नहीं चल रहा, लेकिन सीमा हैदर की जिंदगी में सब कुछ सही चल रहा है। सीमा और सचिन का प्यार पल पल एक दूसरे के लिए बढ़ता ही जा रहा है। बीते दिनों सीमा ने सचिन के लिए करवा चौथ का व्रत भी रखा था और सचिन ने पत्नी सीमा के लिए तुझे देखा तो ये जाना सनम गाना गाकर प्यार का इजहार भी किया था। सीमा ने इसके बाद पति सचिन को गले से भी लगाया था। इस मौके पर सीमा ने कहा था कि हमें पहली बार यूट्यूब से पैंतालीस हजार रुपये सैलरी मिली। सीमा हैदर ने कहा कि पाकिस्तान में लोग कहते हैं कि अगर हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरह होते तो हमारे देश की हालत ऐसी नहीं होती। वहीं सीमा ने कहा कि मैं दो साल से करवा चौथ का व्रत रख रही हूँ, लेकिन ये पहली बार है जब मैं और सचिन एक साथ हैं। वहीं ये पूछे जाने पर कि पाकिस्तान में कैसे करवा चौथ मनता था, तो सचिन ने कहा कि पाकिस्तान में जब सीमा करवा चौथ मनाती थी तो मैंने उसे सारी बातें बताई थी। सचिन ने बताया कि उन्होंने अपनी मां से करवा चौथ के बारे में सारी जानकारी ली थी। सचिन का कहना है कि सीमा हैदर मेरी पहली मोहब्बत है। सीमा ने कहा कि उनके पहले पति उन्हें छोड़कर जा चुके थे। सीमा ने कहा कि पाकिस्तान में छुप-छुप कर करवा चौथ मनाने में मजा नहीं आता था, लेकिन सचिन जब से मिले मैं हर साल करवा चौथ मनाने लगी। इतना ही नहीं, सीमा ने इस करवा चौथ पर सचिन के नाम की मेहंदी भी लगाई थी। फिलहाल के लिए इस स्पेशल स्टोरी में इतना ही। बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।